उत्तर प्रदेश की सियासत में DP यादव कद्दावर नेता हैं। बात अगर उनके राजनीतिक करियर की की जाए तो वो तीन बार विधायक, मंत्री, लोकसभा और राज्यसभा के सांसद भी रह चुके हैं। अभी फिलहाल वो अपने खुद के राष्ट्रीय परिवर्तन दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। यूपी की वर्तमान राजनीति को लेकर DP यादव से हमारी संवाददाता दीपसी द्विवेदी ने खास बातचीत की है, आप भी देखिए।
उत्तर प्रदेश में कई राजनीतिक पार्टियाँ हैं, कई जाने माने चेहरे हैं और ऐसे में कई ऐसे बड़े चेहरे हैं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं होते। आज इस वक्त हमारे साथ DP यादव जी मौजूद हैं, जो कि राष्ट्रीय परिवर्तन दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर Network10 पर आपका।
जी धन्यवाद।
आपका जो राजनीतिक करियर है वो तो बेहद शानदार रहा ही है, इसके साथ ही आप तमाम बिजनेस भी आपने किए हैं, तो काफ़ी अनुभव भी आपका है। इसलिए आपसे समझना चाहूँगी, उत्तर प्रदेश में जो तमाम राजनीतिक पार्टियां हैं, कई सारे मुद्दे 2022 में उठाए और ऐसे में अब जब एक बार फिर से योगी राज उत्तर प्रदेश में शुरू होने जा रहा है, तो आपको क्या लगता है क्या प्राथमिकताएं होनी चाहिए?
देखिए, उत्तर प्रदेश वास्तव में एक बड़ा प्रदेश है हिंदुस्तान का, और यहाँ चारों तरफ समस्याओं से घिरी हुई बहुत सारी समस्याएं यहाँ ऐसी हैं कि जिनको हल करने की कोशिश उत्तर प्रदेश की पिछली सरकार, जो योगी जी की सरकार थी, उसने अपने दौरान शासन के की। और मैं समझता हूँ फिर भी कुछ बातें ऐसी बाकी रह जाती हैं। उस पूरे माहौल को देख करके उत्तर प्रदेश की जनता ने उन्हें दोबारा चुना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि उत्तर प्रदेश की बिखरी हुई समस्याओं को हल करने में योगी सरकार कामयाब रहेगी और उत्तर प्रदेश फिर एक बार मजबूती के साथ में इस देश का सिरमौर बनकर उभरेगा और यहाँ पर किसानों और मजदूरों के लिए और नौजवानों के लिए रोजगार की भी व्यवस्था होगी, अच्छी शिक्षा की भी व्यवस्था होगी। ऐसा मेरा सोच है कि मैं सरकार में तो नहीं हूँ और सरकार के उस विचारधारा के साथ जरूर हूँ जिस विचारधारा को लेकर उत्तर प्रदेश की सरकार चल रही है।
हम्म। देखिए, 2019 में लोकसभा चुनाव हुए और बीजेपी ने शानदार प्रदर्शन किया। 2024 में एक बार फिर से लोकसभा चुनाव होने हैं, तो ऐसे में उसको लेकर आप क्या कहेंगे, आपका स्टैंड कहाँ रहने वाला है?
नहीं, हमारी अपनी पार्टी है, राष्ट्रीय परिवर्तन दल कोशिश करेगा कि आगे आने वाली लोकसभा में उसके साथ ही जो अच्छी राजनीति, देखिए राष्ट्रीय परिवर्तन दल एक विचारधारा है, उस विचारधारा में यहाँ के लोगों का अच्छा सोच और नौजवान को आगे बढ़ाने की कुव्वत उस विचारधारा में बसी और बनी हुई है। तो उन्हीं विचारधारा को लेकर के हम लोग आगे बढ़ेंगे, चलेंगे और इस प्रदेश को अच्छा बनाने में जो भी अच्छी सरकार है उसका साथ देने में हमें कोई किसी तरह की परेशानी नहीं है। लेकिन हमारे स्तर की जो राजनीति होगी वो प्रदेश को और अच्छा बनाने के लिए, और ताकत देने के लिए, और अच्छाई के लिए होगी।
बिल्कुल, देखिए बदायूं में हमने देखा भी है कि किस तरह से आपका एक दबदबा जो है वो हमने देखा भी है और आपने कई ऐसे काम भी किए जिसकी सराहना आज भी होती है। लेकिन इन सब के बीच उत्तर प्रदेश एक ऐसा इतना बड़ा राज्य है, देश का सबसे बड़ा राज्य है, ऐसे में कानून व्यवस्था का जो मुद्दा है वो बहुत अहम है और इस बार कानून व्यवस्था को लेकर भी विपक्षियों ने बहुत भुनाने की कोशिश की, उसको लेकर आप क्या कहेंगे, कानून व्यवस्था कितना बड़ा मुद्दा है?
मैं समझता हूँ कानून व्यवस्था तो हर जगह का बड़ा मुद्दा होता है और उत्तर प्रदेश में तो ये मुद्दा बहुत ही बड़ा था, लेकिन कानून व्यवस्था को सुधारने और बनाने का काम भी योगी जी की सरकार ने किया है और हमें पूरी उम्मीद है कि उस व्यवस्था को बनाए रखने में योगी सरकार आगे भी कामयाब रहेगी।
बिल्कुल, और देखिए राष्ट्रवाद को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल।
देखिए, मैं एक स्वतंत्रता सेनानी बाप का बेटा हूँ और हम राष्ट्रवादी लोग तो देश को प्यार और प्यार करने वाले लोग हैं। पहले भी हमारे परिवार ने हमेशा देश के हर मुद्दे पर खुलकर के विचार रखे हैं और आज भी हम देश के राष्ट्र प्रेम में बिल्कुल अपनी विचारधारा को लेकर के साथ चलते हैं। राष्ट्र तो सर्वोपरि है, उसको ताकत देने के लिए हमने ना पहले कभी समझौता किया है, ना आज किया है, ना कल करेंगे।
DP यादव जी, एक सवाल मेरा आपसे और भी, क्योंकि देखिए लोकसभा का चुनाव अब बेहद महत्वपूर्ण है, विधानसभा चुनाव पांच राज्यों के संपन्न हो चुके हैं, अब फोकस जो है वो 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर है। तो आपसे मैं जानना चाहूंगी कि आप किन किन सीटों पर किस जगह से कहां से किस तरह से चुनाव लड़ने वाले हैं?
देखिए, ये तो पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी, प्रदेश कार्यकारिणी का सवाल है और जहां भी हमको लगेगा कि यहाँ हमारी पार्टी लोकसभा में अपनी पहचान बना सकती है, क्योंकि हमारी विचारधारा राष्ट्रहित के साथ में जुड़ी हुई है, तो हम वहाँ से हमारे साथी जहाँ भी पार्टी तय करेगी लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। पहले भी मैं लोकसभा राज्यसभा दोनों हाउस में रहा हूँ, तो कुल मिला करके और जहाँ तक मेरे लड़ने का ताल्लुक है तो पूरा उत्तर प्रदेश क्या पूरा भारतवर्ष है, जहाँ के लोग भी ज़्यादा समर्थन और ज़्यादा हम जहाँ की समस्याओं को देखेंगे कि यहाँ समस्याओं के लिए काम करना बहुत ज़रूरी है। शिक्षा है, स्वास्थ्य है, यहाँ के किसान को, मजदूर को मजबूत बनाने की बात है, नौजवान को रोजगार देने की बात है और हमने रोजगार दिया है। उन्हीं बुनियादों को आधार मान करके हमारे साथी और हम चुनाव लड़ेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरे अपने क्षेत्र हैं, बदायूं है, संभल है और दूसरे क्षेत्र भी हैं, वहाँ से हम कहीं भी किसी सीट से जहाँ से पार्टी तय करेगी चुनाव लड़ने का काम करेंगे।
देखिए DP यादव जी, एक महत्वपूर्ण सवाल ये भी, क्योंकि 2022 के विधानसभा चुनाव में हमने देखा जातिगत समीकरण बनते और बिगड़ते हुए, ऐसे में अगर हम जिक्र करें समाजवादी पार्टी का, तो जिस तरह से यादव जाति को लेकर उन्होंने समीकरण बनाए थे, और अगर आपका जिक्र करें तो आपने उन्नीस सौ अंठानवे में जिस तरह से मुलायम सिंह और आपका आमना सामना देखा गया था चुनाव के दौरान, और अब जब वो मुख्य राजनीति से जो मुख्य धारा है उससे पीछे हट चुके हैं मुलायम सिंह यादव, ऐसे में DP यादव जी खुद को कहाँ फिट देख रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक ताल्लुक यादव जाति का है तो यादव जाति किसी की पिछलग्गू नहीं है, वो एक आत्म सम्मानी जाति है और किसान के खेत से लेकर और भारतवर्ष की सीमाओं तक जब भी वक्त पड़ा है उसने अपने आप को साबित किया है। और हम लोगों के साथ इस देश में लाखों नौजवानों की लंबी कतारें हैं और हमने समय-समय पर उनकी समस्याओं को लेकर पार्लियामेंट में और विधानसभा में उनकी लड़ाई लड़ने का काम किया है। आज भी लाखों नौजवान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारे समर्थक हैं और मैं समझता हूं कि जनता में जो अच्छा काम करेगा, जो गरीब को, गांव को, देहात को, मजदूर को, किसान को, नौजवान को आगे बढ़ाने का काम करेगा, उसके साथ लो, लोग आएंगे। और यादव लोग भी विशेषकर, जैसे कि पिछले दिनों यादव रेजिमेंट की बात उन्होंने उठाई, हम लोगों ने उसका समर्थन किया था, क्योंकि नौजवान जो आगे बढ़ता बढ़ना चाहता है उसको रोजगार की ज़रूरत है। तो मैं समझता हूं कि यादव किसी के पीछे महज इसलिए नहीं आएगा कि वो किसी एक आदमी का नाम लेकर के राजनीति करे, बल्कि जहां उसका हित होगा, अपने हित को पहचान करके यादव नौजवान आगे आएंगे। और वैसे भी आ, मोदी जी ने जातिगत राजनीति को दरकिनार करके आगे बढ़ने का जो व्रत लिया है, संकल्प लिया है, हम उसके समर्थक हैं और हम चाहेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ये भी चाहेंगे कि जो लोग नौजवान आगे बढ़ना चाहते हैं राष्ट्र प्रेम में, राष्ट्र की मुख्य धारा के साथ जुड़कर इस देश के काम आना चाहते हैं, हम हमेशा उसके समर्थक रहे हैं। और यादव जाति भी मार्शल रेस की एक जाति है, उसके नौजवान फौज में भी अपनी सेवाएं देते हैं और देश के दूसरे हिस्सों में भी अपनी सेवाएं देते हैं। तो मुझे पूरा यकीन है कि यादव समाज के लाखों लोग आज भी हमारे साथ हैं और करोड़ों लोग आगे आने वाले दिनों में भी हमारे संगठन के साथ रहेंगे।
एक आखिरी सवाल मेरा आपसे कि आप क्या कहना चाहेंगे Network10 के जरिए उत्तर प्रदेश की जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, Network10 मैं इनके कार्यक्रमों को देखता हूं तो बहुत ही अच्छी विचारधारा के साथ ये अपने जनता में जो अपने कार्यक्रम को भेज रहा है वो वास्तव में बधाई की बात है। और मैं समझता हूं कि इसी तरह की विचारधारा से जनता भी मजबूत बनती है और देश भी मजबूत बनता है। तो Network10 जिन कार्यक्रम को लेके चल रहा है वास्तव में अच्छाई के, जनहित के और जन कल्याण के कार्यक्रम हैं। तो मैं उनके लिए बधाई देता हूं, मेरी शुभकामनाएं कि नेटवर्क दिनों दिन तरक्की करे, आगे बढ़े और यहाँ के जनमानस की भलाई करे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका DP यादव जी। और देखिए जिस तरह से इन्होंने अपनी बात रखी है और इसके साथ ही उन्होंने अपनी बात लोकसभा चुनाव के लिए भी रखी कि किस तरह से उनका स्टैंड रहने वाला, क्योंकि उनकी अपनी एक पार्टी है और इसके साथ ही वो किस तरह से 2024 में लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। फिलहाल अब देखना ये होगा कि 2024 में किस तरह से DP यादव जी चुनाव लड़ते हैं, किन किन सीटों पर और किस तरह का दबदबा उनका रहने वाला है। Network10 के लिए दीप्ति द्विवेदी, कैमरा पर्सन हर्ष के साथ।